नमस्कारा प्लाइब सेडीज देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ असीम खान देखे इस बक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं यह खबर तेयस्वी यादब के कारिकरता संबाद यात्रा से जुड़ी है देखे जगदा नंज सिंग ने बड़ा निर्दे इस पर लगबग जो कारे है वो पूरी हो चुकी है लिस्ट तयार करने का निर्देज आरजए डी कारिकरताओं का और नेताओं का लिस्ट तयार किया जा रहा है क्योंकि तेयस्वी यादब 11 अक्टूबर को बाका में रहेंगे और कारिकरता संबाद करेंगे यानि कारकरताओं से बात करेंगे कारिकरताओं से रुबरू होंगे कारिकरताओं से आमने सामने बैट बाचीत होगी तेज़श्मी यादब की देखे उससे पहले देखे लिस्ट तयार किये गए और लिस्ट जो तयार किया गया है उस लिस्ट में किन का नाम है वह भी हम बताएंगे और लिस्ट क्यों तयार किया जा रहा है वह भी हम बताएंगे देखिए यह लिस्ट जो तयार किया जा रहा है कई माइनों में बहुत ही खास और अहम है देखे तेयस्वी यादब 15 अक्टूबर को बाका की ओर निकलेंगे क्योंकि बाका से ही सुरुआत है और 16 अक्टूबर को बाका कारेकरताओं से बातचीत करेंगे देखे तेयस्वी यादब कारेकरताओं से जो संबाद सापित करेंगे उसमें जो कारेकरता पहुंचेंगे जो नेता पहुंचेंगे उसमें बड़े चेहरे कोई भी नहीं होगे और सबसे एहम बात हम आपको कैंडिडेट को लेकर बताएंगे देखे चुनावी धोर है तमाम राजितिक दल चुनाओं में जुटी है और ऐसे में देखे कारेकरताओं में भी इच्छा होती है कि वह चुनाओ लड़े और वह अपने नेता के समझ ये बाते रखते हैं के लिए उनसे तेयस्वी यादब मुलाकात करेंगे तमाम बाते हम आपको बताएंगे उससे पहले हम आपको बताएंगे कि लिस्ट किन्नेताओं का तयार किया जा रहा है और वह लिस्ट तेयस्वी यादब को सौपा जाएगा और तेयस्वी यादब को जो लिस्ट सौपा जाएगा वो बहुत खास है देखे पंदरा तारीख यानि कल का दिन जब तेजस्वी यादब यात्रा पर निकलेंगे बिहार की यात्रा और तेजस्वी यादब इस यात्रा में बाका जमुई मुगेर सिकपूरा लखी सराय नालंदा नवादा जहानावाद गया इन तमाम ज जाएंगे और कारेकरताओं से मुखातिब होंगे कारेकरताओं से बात करेंगे चुनावी दोर है और ऐसे में ग्राउंड जीरो की हकीकत जानना बेखद ही जरूरी है और यही कारण है कि तेजस्वी यादब यात्रा पर निकले हैं और तेजस्वी यादब दूसरे चरण क की यात्रा की सुरुवात 15 अक्टूबर से करेंगे मगर कारेकरताओं के साथ संबाद अस्थापित जो पहले से कारेकरम निर्धारित हैं 16 अक्टूबर बाका से सुरुवात तो बिल्कुल 16 अक्टूबर को ही तिजस्वी आदब कारेकरताओं के साथ आमने सामने बैठ कर बात करेंगे देखे इस दोरान जो परभारी बनाए गए हैं वह उन तमाम जिलों में होंगे और मोर्चा समझाले जगदानन सिंग ने जो निर्देश दिया है बाकुबी उस निर्देश का पालन हो इसको लेकर जो परभारी बनाए गए हैं वो लगातारिक कारे कर रहे हैं सूची तयार कर ली गई है और जो सूची तयार की गई है जो लिस्ट तयार किया गया है वह खास है हम बार बार यह बात का जुक्रिस लेकर रहे हैं क्योंकि जो सूची तयार की गई है जो लिस्ट तयार किया गया है उस लिस्ट में जिसका नाम होगा वह बैठक में सामिल होगे और देखे सबसे अहम और आंतरिक बात जो कयासों के दौर में खूब रन कर रही है खूब दोर रही है अगर आपको याद होगा तो पहले चरण की यात्रा और देखे तयस्वी यादव काफी बारिकी से इस बार तमाम पहलों पर नजर बनाए हुए हैं और यही कारण है कि देखिए एक तरफ जहां लिस्ट तयार की आजारा है वहीं दूसरे तरफ तेजस्वी यादब बिना किसी को बताए और बिना किसी तरह की सूचना के अपने खासम खास को उन जिलों में भेज रहे हैं जहां तेजस्वी यादब को यात्रा कर दी अब आखिर तेजस्वी यादव ऐसा क्यों कर रहे हैं यह भी हम आपको बता देते हैं ग्राउंड जीरो में जो सक्रिय करेकरता हैं और उन करेकरताओं को बैठक में बुलाया जाए इसको लेकर तेजस्वी-यादव खुद भी पहल कर रहे हैं और यही कारण है कि पटना से तेश्वी यादब की टीम जा रही है राश्टी जनता दल के ब्यार परदेश अद्ध जगदानन सिंग ने जिस टीम का घठन किया है यानि जो परभारी बनाए गए हैं और जो छेतर में सक्रिये हैं उन लोगों का तो सुची तयार किया ही जा रहा है साथी साथ देखिए फीडबैक लिए जा रहे हैं तेश्वी यादब की तरफ से तेश्वी यादब बिना बताए बिना किसी को कुछ निर्देश दिये अपने खासम खास लोगों को छेतर में भेज रहे हैं और ग्राउंड जीरो के मजबूत रास्टिय जन्ता अदल के सिपाई का चैन कर रहे हैं और उन्हें डाइरेक कॉल भी जा रहा है और तेश्वी यादब देखे बैठक जो कर रहे हैं उस बैठक में कौन कौन सामीर होंगे अब हम उनका जिक्र भी बता देते हैं उनका नाम बता देते हैं उनका जिक्र कर देते हैं देखे वाड सदस मुखिया पंचायत समिती के सदस रास्टिय जन्ता दल के वह कारी करता जो लगतार दिन रात एक कर पार्टी को सीच रहे हैं मस्बूत बना रहे हैं उनकी सूची भी तैयार की जा रही है जिला अध्याच सभी प्रकोस्तों के अध्याच इन तमाम नेताओं को बुलाए गया और इन नेताओं में देखिए दूसरे जिला के कोई भी रास्टिय जनत आदल के नेता और कारेकरता पाटिस्पेट नहीं करेंगे यानि जिस जिला में तिजश्वी आदब की बैठक होगे उस जिला के ही नेता और कारेकरता संबाद यात्रा के दौरान उस जिला में मौदूध होंगे और देखे यह सूची जो तैयार की जा रही है उसमें खास यह है कि candidate इच्छुक यानि कि जो चुनाव लड़ना चाहते हैं जो candidate बनना चाहते हैं वह इस बैठक में सामिल नहीं हो तेयस्वी आदब ने असपस रूप से कहा है कि पार्टी को मजबूत करने के दिए दिन रात एक कर जो मजबूती के साथ कारे कर रहे हैं उन्हें विशे इस रूप से आमंत्रन है और वह यानि तेयस्वी आदब वह तमाम नेताओं से बात भी करेंगे क्योंकि ग्राउंड जीरो की हकीकत भी जानना है समझना है और देखे इस बार बड़ा उलट फेर होने वाला है दोहजार पचीस बिहार विधान सभा चुनाओं में अब लगतार एक बात को दोहराते वे दिखाई देते हैं कि जो वो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं तेयस्वी आदब ने कई बार कहाए कि इस बार युवाओं को मौका मिलेगा इस बार वैसे नेताओं को भी मौका मिलेगा जो लगतार ग्राउंड जीरो पर सक्रिये हैं और तमाम जाती समिकरणों को एक जूट कर पिरो कर इस बार चुनावी मैदान में उत्रा जाएगा हमने आपको बताया कि इस बार जो सूची तयार की जा रही है जो लिस्ट तयार किया गया है उनमें किन-किन लोगों का नाम है फिराल इस वीडियो में इतना ही है अब तक आपको बहुत-बहुत सुदू है